Good morning students, आज की हमारी क्लास फ्रेजल वर्प की होने वाली है? वर्ब में जब प्रेपोजिशन या एड़ब जुड़ता है तब फ्रेजल वर्प बनती है और फ्रेजल वर्प का अपना एक अलग मीनिंग होता है तो आज हम कुछ इंपोर्टेंट फ्रेजल वर्प देखेंगे, उसका मीनिंग देखेंगे और उसका सेंटेंस में यूज देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते है पहले फ्रेजल वर्प हो जाएगी अकाउंट फोर यानि किसी चीज को इसपस्ट करना या उसका कारण बताना इसका सेंटेंस में यूज हो जाएगा एक ट्रेजल वर्प है आसक आफ्टर उसका मीनिंग हो जाएगा to invite यानि आमंतरित करना I ask her out to dinner यानि मैंने उसको डिनर पर invite किया तो ask out यानि आमंतरित करना next phrasal verb है add in add in का मतलब होता है to include यानि सम्मलित करना He added in Ram in team यानि उसने Ram को team में सम्मलित किया और add up यानि find the total योग याद करना जोड़ना तो you are ordered to add up these numbers तुमें order दिया जाता है कि इन numbers को जोड़ो तो add in यानि team वगर में या अपने में सम्मलित करना और add up यानि total करना next phrasal verb है abide by इसका meaning हो जाएगा to obey law or to do what somebody has decided यानि किसी कानून आदी का पालन करना या किसी निर्णाई के अनुसार कार्य करते रहना इसका sentence में use हो जाएगा we will abide by your decision यानि हम तुमारे decision के according काम करते रहेंगे या तुमारे निर्णाई के अनुसार कार्य करते रहना abide by यानि निर्णाई के अनुसार कार्य करते रहना इसका next example हो जाएगा we must abide by the law यानि हमें कानून का पालन करना चाहिए तो abide by यानि कानून का पालन करते रहना या किसी के निर्णाई के अनुसार कार्य करते रहना हम back verbs से बनी हुई कुछ frazzle verbs देखेंगे तो सबसे पहले हो जाएगी back away ये important है एक्जाम में पूछी जाती है back away का meaning हो जाएगा to move away backward और to avoid doing something यानि किसी काम से पीछे अटना किसक जाना या टालना इसका sentence में यूज हो जाएगा he back away from the planning of theft at the last moment यानि last moment में वो चोरी की जो planning थी उससे पीछे अट गया back से बनी हुई दूसरी फ्रेजल वर्प हो जाएगी back down इसका meaning हो जाएगा to back a demand or an opinion to admit defeat यानि हार स्विकार कर लेना कोई दावा त्याग देना या अपनी हार मान लेना इसका sentence में यूज हो जाएगा they refuse to back down यानि उन्होंने हार मानने से इंकार कर दिया तो back down यानि हार मानना or he proved that he was right and his critics has to back down उसने प्रूव कर दिया उसने थावित कर दिया कि वह ही right है और उसके जो critics है उनको back down करना पड़ेगा हार मानने पड़ेगी next phrasal verb है back on to इसका meaning हो जागा to have something directly behind यानि किसी के बिल्कुल पीछे होना तो इसका sentence में यूज हो जाएगा my college backs on to the railway station तो यहां पर back on to का meaning हो जाएगा बिल्कुल पीछे मेरी college railway station के बिल्कुल पीछे है तो back on to यानि बिल्कुल पीछे होना फिर है back out of यानि to decide to quite that has been agreed यानि वादे से मुकरना back out of यानि किसी वादा किया हुआ होता है उससे मुकर जाना इसका sentence में यूज हो जाएगा you promised you would come with me you can't back out of it now यानि तुमने मेरे साथ आने का promise किया था वादा किया था अब तुम इससे मुकर नहीं सकते तो back out of यानि वादे से मुकरना और back on to यानि कि बिल्कुल पीछे होना next phrasal verb है back up अब ये back up phrasal verb इसके दो अलग-अलग meaning निकलते हैं तो उनको देखते हैं back up का पहला meaning हो जाएगा to support somebody यानि किसी का उत्सा बढ़ाना या समर्थन देना I shall back you up if nobody helps you यानि अगर कोई भी तुमारा साथ नहीं देगा तो मैं तुमारा साथ दूँगा मैं तुम्हें support करूँगा तो back up का एक meaning तो हो गया support करना या समर्थन देना या उत्सा बढ़ाना back up का दूसा meaning हो जाएगा to move backward specially in a vehicle यानि किसी गाड़ी में पीछे की ओर जाना तो back up का ये meaning हो गया पीछे अटना या विशेष्ट बाहन में इसका sentence में use हो जाएगा back up पे little so that the other car can get past यहीं थोड़ा सा अपने गाड़ी को पीछे लो ताकि दूसरी गाड़ी निकल सके तो back up का एक meaning तो हो गया उत्सा बढ़ाना या समर्थन देना किसी का और back up का meaning जब गाड़ी में हो गाड़ी के साथ हो तो उसका meaning हो जाएगा पीछे अटना ठीक है हम break words से related कुछ important फ्रेजल बाप देखेंगे तो पहली हो जाएगी breakdown उसका meaning हो जाएगा used about a vehicle or a machine to stop working वहान या machine का चलते चलते बंद हो जाना या खराब हो जाना the car broke down in the middle of journey यानि की रास्ते में कार खराब हो गई broke down यानि किसी भी machinery का खराब हो जाना एक meaning तो breakdown का ये होता है तो दूसा meaning भी होता है वो भी देखते है breakdown का दूसा meaning हो जाएगा used about system or discussion act to fail यानि किसी भी बातचीत या व्यवस्ता का विफल हो जाना asafal होना sentence में used हो जाएगा tax between two countries have completely broken down यानि दो countries की वीच में जो वार्तालाब चल रहा था वो asafal हो गया तो broken down का एक meaning तो मैंने बताया machine या किसी गाड़ी का खराब हो जाना दूसा meaning हो जाएगा किसी बातचीत का asafal होना तीसा meaning हो जाएगा इसका breakdown इसका meaning हो जाएगा to lose control of your feeling and start crying यानि कि अपनी भावनाओं पर नेंतरन खोकर रोने लगना तो he इसका sentence में used हो जाएगा he broke down in tears when he heard the news जब उसने वो news सुनी तो अपना control खो दिया अपनी भावनाओं पर रोने लगा तो broke down का एक meaning मैंने बताया वहन या machine आदी का चलते चलते बंद हो जाना या खराब हो जाना दूसरा किसी बातचीत का asafal रहना और तीसा meaning भावनाओं पर नेंतरन खोकर रोने लगना नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब हो जाएगा break in या break into इसका meaning हो जाएगा to enter by force यानि बलपूर एक प्रेश करना या send लगाना इसका sentence में यूज हो जाएगा the thieves broke in and stole the ornaments यानि चोरों ने send लगाई और सारे जो जो ज्वेलरी थी ornaments थे उनको चुरा लिया इसका दूसर यूज हो जाएगा the burglar broke into the house यानि जो send मार थे उन्होंने घर में send लगाई या बलपूर एक प्रेश करके चीजें चूरा लिया तो broke into यानि send लगाना या किसी जगे पे बलपूर एक प्रेश करना नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब है break out इसका meaning हो जाएगा to begin or spread suddenly of fire, disease, war, violence यानि बिमारी, हिंसा, आग युद का अचानक फैलना या छिड़ जाना इसका sentence में यूज हो जाएगा the war broke out between India and Pakistan यानि भारत और पाकिस्तान की भी इसमें war छिड़ गई है तो broke out यानि ये युद का छिड़ जाना next example है when I am stressed I break out in rashes यानि जब मुझे stress होता है तो मेरे rashes हो जाते हैं तो ये बिमारी का फैलना तो यहाँ पर break out का मतलब है कोई बिमारी का फैलना और यहाँ पर break out का meaning हो जाएगा किसी युद का छिड़ जाना तो break out के काफी meaning निकलंगे बिमारी का फैल जाना हिंसा का फैल जाना आग का फैल जाना यहाँ युद का छिड़ जाना next result है break off यानि to stop suddenly यानि बोलते बोलते अचानक रुख जाना he broke off in the middle of his story यानि वो story के बीच में ही यानि बोलते बोलते अचानक रुख जाना और break with यानि quarrel with या and friendship यानि कि दोस्ती तोड़ना या जगड़ा करना I gave him no cause to break with me यानि मैंने उसके लिए कोई भी कारण नहीं छोड़ा कि वो मेरसे दोस्ती तोड़ना या मेरसे जगड़ा करे तो break with यानि यानि किसी धकन को या किसी दर्वाजी को तो the police ब्रॉक ओपन दोर यानि पुलिस ने दर्वाजी को तोड़ कर खोला तो break open यानि to open by force यान तोड़ कर खोलना next step breakthrough यानि an important discovery or development यानि कि कि किसी मैतुपून खोज में सफलता प्राप्त कर लेना इसका sentence में यूज हो जाएगा we have achieved a real breakthrough in the search for peace यानि हमने शानती की तलास में एक वास्तविक सफलता आसिल किये तो break through यानि किसी काम में सफलता आसिल करना इसके अलाव एक और फ्रेजल वर्ब होती है break up जिसका सबको पता ही होगा किसी से संबंद तोड़ लेना यह सभी जो फ्रेजल वर्ब आज हमने की है exam के point of view से बहुत important है अगर class आपके लिए useful हो तो class को like करें चैनल को subscribe करें और video को अपने friends के साथ share करें thanks for watching